Hello students, we are live now. Welcome to SIS Online Classes. I am Ankit Bhatt and I am going to <clears throat> continue with exercise number 9.6. Okay students, question number twelfth तक जो है डिस्कस कर चुके थे एंड थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन ये सब भी क्वेश्चंस कोई दम नहीं है। सिक्सटीन से बताते हैं क्वेश्चन। सो सिक्सटीन नंबर आप देख लें, ए ऑफ सिक्सटीन नंबर जो मैंने आपको identity A plus B and A minus B वाली बताई थी, A square minus B square, ऐसे भी नोट कर लें, ऐसे नोट कर लें, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, दोनों ही सेम आइडेंटिटीज़ हैं। चाहे इधर आर एच एस से एल एच एस रीड कर लें, एल एच एस से आर एच एस रीड कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन इसी बेस पर है, P square plus one upon P square and next bracket P square minus one upon P square. <clears throat> देखिए फर्स्ट ब्रैकेट में P square plus one upon P square है, सेकंड ब्रैकेट में P square minus one upon P square है। सर फर्स्ट एंड सेकंड जो ब्रैकेट्स हैं, ठीक है, both are equal, but sir sign जो है दोनों को डिफरेंट है, फर्स्ट में प्लस और सेकंड में माइनस। तो हम कहेंगे बेटा यही तो चाहिए हमको, एक ब्रैकेट में प्लस साइन चाहिए और दूसरे टर्म्स दूसरे ब्रैकेट में माइनस साइन चाहिए, और ए और बी टर्म्स भी क्या हो, फर्स्ट और सेकंड टर्म्स इक्वल हो, ठीक है। तो आइडेंटिटी अप्लाई हो जाएगी A square minus B square की। So A represent P square and B represent one upon P square. So A plus B and A minus B is equals to A square minus B square. <coughs> So A square means P square of whole square and minus B square is P square up of whole square. So P square of whole square is P of power 4 minus 1 of square 1 and P square of square P of power 4. Okay, so I think सभी को समझ में आ रही होगी इतनी बात। अब देखिए तीन आइडेंटिटीज तो हैं, ये फोर्थ आइडेंटिटीज हम बताने जा रहे हैं। <clears throat> फोर्थ आइडेंटिटी यही है हमारी, x plus A and x plus B. First terms तो सेम होगा x, बट जो सेकंड टर्म्स होगा वो क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। देखिए फर्स्ट वाले में ए और सेकंड वाले में बी है, ठीक है। तो इस कंडीशंस में जो आइडेंटिटी है वो क्या होती है, x square plus x within bracket A plus B multi plus A into B. Okay, बस इतना ध्यान रखिएगा। आप जैसे किसी ब्रैकेट में बस इतनी आइडेंटिटी अगर आपके माइंड में है और साइन का बस फिर होता है, जैसे फर्स्ट वाले में कभी क्या दिया होगा माइनस, सेकंड वाला प्लस का है, तो जहाँ जहाँ आपको ए दिख रहा है वहाँ वहाँ आप क्या कर देंगे, माइनस पुट कर देंगे। सो आपकी आइडेंटिटी क्या चेंज हो जाएगी, एक्स, देखिए यहाँ माइनस ए है तो minus A plus B and यहाँ माइनस ए पुट करेंगे तो साइन चेंज हो जाएंगे, plus minus minus A B. Okay, अब जैसे फर्स्ट वाला प्लस में है, सेकंड वाला माइनस में है, तो x square plus x a और यहाँ बी के प्लेस पे माइनस बी पुट करेंगे और ये भी वही इसी तरीके से माइनस बी पुट करेंगे, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ए बी, ठीक है। अब अगर दोनों ही माइनस में है, x minus a x minus b, ठीक है, सो एक्स स्क्वायर और आपकी बार यहाँ माइनस आ जाएगा। यहाँ माइनस क्यों आएगा ये भी समझा देते हैं। एक्स देखिए माइनस ए माइनस बी दोनों निगेटिव करेंगे और ये प्लस का माइनस ए और माइनस बी देखिए ब्रैकेट में रख रहे हैं, ठीक। देखिए एक्स स्क्वायर इन दोनों से माइनस कॉमन ले रहे हैं तो यहाँ माइनस कॉमन लेंगे, बाहर आएगा प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और ये दोनों प्लस में रहेंगे एंड माइनस माइनस प्लस। तो अगर दोनों निगेटिव साइन है तो ये जो ए बी वाला पॉजिटिव वाला टर्म्स है ये निगेटिव रहेगा और प्रोडक्ट वाला प्लस रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि जब ए और बी मल्टीप्लाई में होंगे ना तो साइन क्या हो जाएंगे, प्लस में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। सो I think ये बस आइडेंटिटी माइंड पे रखिए और ये थ्री आइडेंटिटीज इसी से ही रिलेटेड मेक होंगी। ओके, सो अब जैसे आपका सेवनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, ये इन्हीं आइडेंटिटीज़ पर बेस है। सेवनटीन एटीन जो आगे क्वेश्चंस हैं तो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। <coughs> Question number seventeen, y plus seven and y plus eight. Okay, so this is x plus a and this is x plus b. देखिए first terms y y same है, ए बी सेवन और एट डिफरेंट है। तो आइडेंटिटी क्या बताइए, x square plus x within bracket a plus b plus a b. Okay, so x represented y and a represent seven and b represent eight. तो जहाँ एक्स दिख रहा वहाँ वाई पुट करना है, जहाँ ए दिखेगा वहाँ सेवन पुट करना है और जहाँ बी दिखेगा वहाँ एट पुट करना है। So x is y, y square plus y, a is seven and b is eight plus seven into eight. तो फाइनल आंसर आपका हो जाएगा y square plus seven plus eight fifteen y plus eight seven ज़ा fifty six. Okay, so I think इतनी बात समझ में आ गई होगी। <coughs> इसी बेस पर बेटा एटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, देखो बस इसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं बताएंगे, सारे घर में आप ट्राई करेंगे। अब अब हम सिंप्लीफाई में बी नंबर क्वेश्चंस में आएंगे क्योंकि दो, दो तीन दिन से यही टॉपिक चल रहा है, x plus four and x minus six. Okay, तो देखिए इसमें बी वाला टर्म्स निगेटिव है, so x plus a and x minus b का फॉर्मूला क्या बताया था, x square plus x within bracket a minus b minus a b. अगर दोनों में कोई एक भी ए और बी में निगेटिव है सो प्रोडक्ट वाला तो माइनस में ही रहेगा, ठीक है। तो x represent x, so x square ही रहेगा प्लस एक्स, A represent four and B represent six, sign already change कर चुके हैं, अब नहीं चेंज होंगे, minus six, okay, minus A B four into six, x square, this is minus two, so minus two and minus two और uh, बाहर मल्टीप्लाई से जब सॉल्व करेंगे तो minus two x, plus minus क्या हो जाएगा माइनस, भाई इस तरीके से होगा ना, एक्स माइनस टू, ऐसे सॉल्व करेंगे तो जब ब्रैकेट ओपन होगा तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा minus x into two, two x, ठीक है, माइनस सिक्स फोर ज़ा twenty four. Okay, so I think सभी को समझ में आ गया होगा और अब मेरे हिसाब से कोई डिस्कस करने के लिए क्वेश्चंस बचे नहीं हैं। ओके, तो पूरे इसी टाइप से ही क्वेश्चंस हैं, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, four questions हैं, एक बार ट्राई करना, नहीं होगा फिर बता देंगे यार। Okay, so question number B में आते हैं, सिंप्लीफाई करना है। Okay, so first number question है आपका x square minus y square of whole square, ठीक है। सो देखिए इसमें सबसे पहले जो फॉर्मूला है वो किसका ओपन होगा, a square, a minus b of whole square, a minus b of whole square, a square plus b square minus two a b. Okay, so a represent x square and b represent y square. So a जहां पर है वहां पर आपको एक्स स्क्वायर वैल्यू पुट करनी है और बी की जगह वाई स्क्वायर वैल्यू पुट करनी है। Okay, so this is x square और ए के ऊपर भी स्क्वायर है, so whole square plus b की वैल्यू वाई स्क्वायर एंड उसके ऊपर भी स्क्वायर है, minus two a value x square b value y square. So final answer आपका हो जाएगा x of power four plus y of power four minus two x square y square. Okay, and question number two इसी का देख लेते हैं, two a plus five of whole square minus two a minus five of whole square. So this is a plus b of whole square. So a plus b of whole square, यहाँ लिख देते हैं तो आपके माइंड में रहेगा, मुझे तो पता है, a square plus b square plus two a b and a minus b of whole square is equals to a square plus b square minus two a b. तो फर्स्ट वाले ब्रैकेट में देखिए ए प्लस बी का फॉर्मूला अप्लाई होगा और सेकंड वाले में a minus b of whole square का फॉर्मूला अप्लाई होगा और मिड में क्या है माइनस। तो ब्रैकेट का बहुत ध्यान रखें क्योंकि सेकंड वाले ब्रैकेट के जो साइन है वो सब क्या होंगे, ब्रैकेट ओपन के बाद चेंज होंगे, ठीक है। सो ब्रैकेट में ही नोट करेंगे, बिग ब्रैकेट लगा लेंगे, A square means two A represent two A, two A of whole square plus B square, B represent कर रहा फाइव को, plus five of whole square plus two A B plus two A की प्लेस पर टू ए, बी की प्लेस पर five. Okay, big bracket close. फिर माइनस मिड में साइन लगाया और बिग ब्रैकेट फिर अप्लाई किया। A minus B of whole square, two A minus five whole square पे कौन सी आइडेंटिटी अप्लाई होगी, A minus B of whole square की। A square means two A of whole square plus B square means five of whole square minus two A B minus two A of value two A B of value five and big bracket close. Okay, so two A of whole square, two square four A square five of square twenty five plus two two ज़ा फोर फाइव ज़ा twenty A, big bracket close, minus two A square means four A square plus twenty five minus two two ज़ा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी ए। ओके, सो अब देखिए ब्रैकेट ओपन करेंगे, इस ब्रैकेट फर्स्ट वाले ब्रैकेट के बाहर तो कोई साइन नहीं, मीन्स पॉजिटिव है, कोई इफेक्ट नहीं होगा। फोर ए स्क्वायर बिल्कुल वैसे ही नोट कर देंगे, ठीक है। सेकंड वाले ब्रैकेट के बाहर के इसका साइन है माइनस का, तो ये सारे साइन चेंज हो जाएंगे। फोर ए स्क्वायर प्लस का था माइनस में, ट्वेंटी फाइव प्लस का है माइनस में, and minus twenty A minus का है सो प्लस में। माइनस का क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा ना, minus four A plus minus minus twenty five minus minus plus twenty A, ठीक है। देखिए फोर ए स्क्वायर माइनस और प्लस का कैंसिल आउट हो जाएगा, twenty five minus plus cancel out. Final answer twenty A plus twenty A is equals to forty A. Okay, so I think इतनी बात सभी को समझ में आ गई होगी। And third number question same as इसी टाइप के पर है। फोर्थ नंबर डेसिमल का है, लेकिन बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट है, दोनों में ही A minus B of whole square का फॉर्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन जो है, आ, या फोर्थ नंबर बता दूं क्या, हम्म, चलिए फोर्थ नंबर बता देता हूं, ठीक है। Two point five P minus one point five Q of whole square minus one point five P minus two point five Q of whole square. Okay, so first वाले ब्रैकेट में भी A minus B of whole square apply होगा, सेकंड वाले ब्रैकेट में भी A minus B of whole square apply होगा, ठीक है। So A square means two point five P of whole square, big bracket जरूर लगा लीजिएगा, plus b square means one point five q of whole square minus two a b minus two a of value two point five p and b of value one point five q. Okay, big bracket close and second जो ब्रैकेट है देखिए उसको नीचे नोट कर रहा हूँ, यहाँ पे माइनस का साइन लगा के यहाँ नोट करेंगे, ठीक है। A, a minus b of whole square, आपकी बार ए की प्लेस पे वन पॉइंट फाइव पी है, so one point five p of whole square plus b square means two point five q of whole square minus two a b, two into one point five p into two point five q. <clears throat> Okay, and big bracket close. Two, uh, two point five of p square means two point five into two point five, ठीक है। अभी पॉइंट भूल जाते हैं, ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव आपको कराना होगा, मुझे पता है सिक्स ट्वेंटी फाइव आंसर होता है। टोटल पॉइंट काउंट कर लें, फर्स्ट इधर फर्स्ट इधर, टोटल टू डिजिट, तो बैक से टू डिजिट यहाँ पे पॉइंट हो जाएगा। और देखिए इसके साथ पी भी था, तो p into p, p square. Okay, so final answer इसका बनेगा six point two five p square. इसी तरीके से one point five into one point five कराएंगे तो टू ट्वेंटी फाइव आएगा, टू डिजिट पॉइंट के काउंट कर लेंगे, यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा और q of square q square, ठीक है। अब देखिए इसका मल्टीप्लाई कराएंगे अगर, सो <clears throat> यहाँ देख लेते हैं two into two point five p into one point five q, तो सबसे पहले वेरिएबल का कांस्टेंट को कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करा लें, two into two point five, two into two point five, twenty five to ज़ा फिफ्टी और यहाँ पॉइंट लग जाएगा फाइव, फाइव फिफ्टीन ज़ा, फाइव फिफ्टीन ज़ा सेवेंटी फाइव, ठीक है। और एक डिजिट यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव फाइनल आंसर होगा and p q, p variable है, ठीक है। So minus seven point five p q, big bracket लगाएंगे एंड सेकंड ब्रैकेट इसके नीचे वन पॉइंट फाइव ऑफ स्क्वायर, अभी देखिए मैंने बताया था टू पॉइंट टू फाइव होगा और आपकी बार यहाँ पे क्यू की जगह पी है तो p square plus two point two five six point two five and q square minus <clears throat> देखिए two into two into two point five into one point five, देखिए वही वह है, तो इसका भी आंसर क्या बनेगा seven point five p q. अब ब्रैकेट ओपन कर देंगे, six point two five p square plus two point two five q square minus seven point five p q, और ये माइनस सारे साइन चेंज हो जाएंगे, minus two point two five p square, ये प्लस से माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा six point two five q square and ये माइनस माइनस हो जाएगा plus seven point five p q. देखिए सेवन पॉइंट फाइव पी क्यू पहला माइनस का और दूसरा प्लस का है, कैंसिल आउट हो जाएंगे। So six point two five p square Plus two point two five Q square minus two point two five P square minus six point two five Q square, ठीक है। तो देखिए पी स्क्वायर वाले सबसे पहले टर्म्स जो हैं उसको एक साइड कलेक्ट करेंगे, मतलब एक साइड मतलब एक साथ लिख लेंगे six point two five P square, और साइन चेंज ना करना, कोई इक्वल क्रॉस नहीं करा रहे हैं, ठीक है ना, बस एक साथ नोट कर रहे हैं। Plus two point two five Q square minus six point two five Q square, okay. So देखिए ये एक प्लस का और एक माइनस का, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव में टू पॉइंट टू फाइव माइनस कर देंगे तो फाइनल आंसर बचेगा फोर पी स्क्वायर। एंड इसी बेस पर ये देखिए निगेटिव वाला इसमें भी आएगा minus four Q square, minus वाला सिक्स पॉइंट टू फाइव क्या है ग्रेटर है, so minus four Q square, ठीक है। सो अब फोर इसमें कॉमन कर लीजिए, <coughs> सो बचेगा आपका P square minus Q square, और फिर इसमें A square minus B square की आइडेंटिटी अप्लाई हो जाएगी, मीन्स पी प्लस क्यू एक बार प्लस में ओपन करिएगा और एक बार माइनस में, ठीक है। थोड़ा सा हट के है, थोड़ा सा अलग माइंड यूज़ करो, ओके। और वीडियो कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया है, सो बाय टेक केयर। इसी टाइप के क्वेश्चंस और भी हैं, उनको भी अप्लाई अटेम्प्ट करिएगा, ठीक है। और जो अगर दिक्कत होगी तो सब तो आपके सर बैठे ही हैं। अब जैसे फाइव फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, A B plus B C of whole square apply करेंगे और minus two A B square B square C के साथ सॉल्व करेंगे, ठीक है। सो एक बार देखिएगा, जो भी इसका टू ए बी वाला टर्म्स होगा ना, टू ए बी वाला टर्म्स वो यही बनेगा, और ये प्लस का होगा, ये माइनस का कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। बस थोड़ा सा दिमाग लगाना, सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे, ठीक है। Bye, take care.